मैथ्यूज से शाकिब की बेमानी, क्या है time-out की कहानी, क्या हुआ, क्या मैथ्यूज को यह नियम नहीं पता थे? आइए चलिए देखते हैं वाकई में हुआ क्या है। चार विकेट श्रीलंका की गिर गई थी, मैथ्यूज बैटिंग करने आए थे तो वो जैसी हेलमेट लगाते हैं तो हेलमेट उनका टूट जाता है, नीचे से उनका हुक टूट जाता है। जैसे ही हेलमेट की मांग करते हैं तो शाकिब जो है वो अपील कर देते हैं कि ये टाइम पे जो है नहीं आए। पूरा मामला देखते हैं होता क्या है। जब एक बल्लेबाज आउट हो जाता है तो दूसरा बल्लेबाज जो है मैदान पे आता है और उसको जो है तीन मिनट के अंदर जो है पिच पे जो है वो होना चाहिए था। तीन मिनट्स में पिच में अगर नहीं होता तो आउट करार दिया जाता है और सामने वाली टीम जो है time-out मतलब टाइम पे पहुंचने ना पहुंचने की जो है वो अपील करती है। आखिरी फै-, फैसला जो आ जाता है वो अंपायर के पास जाता है, आखिरी फैसला तो अंपायर डिसाइड करता है। और यहाँ पे देखिए मैथ्यूज़ का जो है टूटा हुआ हेलमेट था, लेकिन जो है शाकिब से फिर पूछा अंपायर ने कि आप इस अपील को वापस लोगे, तो शाकिब ने बिल्कुल मना कर दिया कि मैं बिल्कुल सीरियस हूँ और मैं इस अपील को वापस नहीं लूँगा। और गुस्से में मैथ्यूज़, अ,